आज यूरिया के लिए पटवन करके लंबे लंबे दो दो सौ तीन तीन सौ ये ठंडा में दस बजे रात तक लाइन में किसान खड़ा रह रहा है और उसके बाद उसको यूरिया छः सौ सात सौ रुपये बोरा मिलने का काम कर रहा है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में जब महागठबंधन की सरकार बनी तब युवा, किसान, तमाम लोगों की उम्मीदें जो है सरकार से बढ़ती गई। हालांकि अब उन उम्मीदों पर जो है पानी फिरता नजर आ रहा है, इसलिए क्योंकि लगातार युवा हो चाहे किसान हो, उस पर पुलिसिया दमन हावी है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं विक्रम विधानसभा क्षेत्र से BJP नेता मंटू सिंह। आपने किसान को लेकर के, अपराध को, भ्रष्टाचार, कई चीज़ों को लेकर के राज्यपाल से मिले, क्या कुछ बातें हुई आपको? आप किस नज़र से देख रहे हैं कि bihar में अब तक के क्या क्या चीज़ें किसानों के साथ हुआ है, युवाओं के साथ हुआ है?
देखिए, bihar में किसान मजदूर त्राहिमाम है। किसान का जो हालात है, patna जिला जैसे जगह में जहां मुख्यमंत्री जी बैठते हैं, पूरा सचिवालय यहां से चलता है और patna के बगल में विक्रम विधानसभा, विक्रम विधानसभा में किसान त्राहिमाम है। आज जो हमारा धान का कटोरा कहे जाना वाला ये क्षेत्र, जहां हमारी इतना उपज होती, उसके बाद पिछले साल से भी उपज डीएम साहब अपने जा कर के पूरे सर्वे किए, उसके बाद भी पिछले साल से जो उपज था उससे भी तीस परसेंट काट लिया गया जो हमारे यहाँ धान का खरीद होता था। सभी पैक्स त्राहिमाम हैं। किसान धान पैक्स को देता है, पैक्स का ही जब लक्ष्य को काट लिया जाएगा तो पैक्स बेचारा क्या कर सकता है, बेचारा बना हुआ है। रोज़ सुबह सुबह किसान उसके घर जाता है, उसको परेशान कर रहा है और सरकार सुन नहीं रहा है। हम लोग अठारह तारीख को विक्रम में बड़ा रूप से किसान महापंचायत का धरना किए, सभी लोग जुटा। उसके बाद आज हम माननीय राज्यपाल महोदय से मिलकर जाकर ज्ञापन दिए। हमारे साथ साथ स्थानीय सांसद माननीय रामकृपाल यादव भी यादव जी भी थे, हमारे प्रभारी लोग भी थे, हमारे सभी मंडल के अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष, सब लोगों ने, हम लोगों ने मिलकर जाकर पूरे ब्रीफ किया है राज्यपाल महोदय को। उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम इसको देखकर बात करते हैं सरकार से, सरकार के लोगों से, चीफ सेक्रेटरी से, जिससे भी बात करना हो, बट किसान नहीं मरे।
हम्म,
किसान जो तीन सौ पैंसठ दिन खून पसीने से सींचकर धान गेहूं का उपज करता है और वो भी बेचने के लिए,
बिल्कुल बिल्कुल। किसानों का, किसानों द्वारा उपजाया हुआ सभी नेता हो चाहे जनता हो, सब लोग खाते हैं, लेकिन जब हक की बारी आ रही है तो आज किसानों की बात किसी कि, कि, कोई सुनने को तैयार नहीं।
सब लोग उस तैयार नहीं। आज यूरिया के लिए पटवन करके लंबे लंबे दो दो सौ तीन तीन सौ ये ठंडा में दस बजे रात तक लाइन में किसान खड़ा रह रहा है और उसके बाद उसको यूरिया छः सौ सात सौ रुपये बोरा मिलने का काम कर रहा है।
बिल्कुल।
उसके बाद भी कोई सिस्टम नहीं है। डीओ से बात करिए, बीओ से बात करिए, बीसीओ से बात करिए, कहता है माल नहीं आ रहा है। पूरे ये लोग एक करप्शन से लिप्त ये व्यवस्था, करप्ट शासक के साथ करप्ट शासन यहाँ चल रहा है।
हम्म,
रोज हत्याएं देखिए, दिन दहाड़े लूट लिए जा रहे हैं। अभी कई दिन से देखिए patna में फिर पुनः जंगल राज जो पुनः कहा जाता वापसी हो गया। कहीं कहीं स्टूडेंट निकल रहे हैं जो स्कूल से, अभी तीन चार केस ऐसा हुआ जिसको छेड़छाड़ कर दिया गया, उठा के ले गए, ले जाने का काम किया गया। कोई दिन नगा नहीं जहाँ व्यापारी का हत्या नहीं हो रहा है। आज तमाम जो परेशानियाँ हैं इसके खिलाफ विक्रम विधानसभा के किसान मजदूर, patna जिला के पाटलिपुत्रा के सभी किसान मजदूर एक साथ एकत्रित होकर और एक मुहिम के तहत कि ये हमारा धान खरीद हो, हमारा यूरिया लक्ष्य से मिले। किसान का वही उम्मीद है, उसी से उसके बाल बच्चे पढ़ते, उसी से उसका शादी ब्याह होने का काम होता।
जब भी जब भी सरकार आ, किसी की भी बनती है तो सबसे पहले हक की बात की जाती है, किसानों के हित की बात की जाती है, युवाओं के हित की बात की जाती है, जनता के हित की बात की जाती है। जब सत्ता में आते ही आते ही सरकारों के सुर बदल जाते हैं और इन सभी का मार जो है जनता झेलती है, किसान झेलते हैं, युवा झेल रहे हैं।
यही सोचना होगा। इसका एकमात्र कारण है जो हम लोगों ने सर्वे किया, इसका आउटपुट दिखता है हम लोगों को। हम लोग किसान जात पात में बढ़ जाते हैं, पॉलिटिकल पार्टी के बहकावे में आकर जातीय व्यवस्था में बढ़ जाते हैं। जिस दिन किसान की जाति, किसान की पार्टी बात करने से जात से ऊपर उठकर किसान की बात करना शुरू कर दिया कि हम किसान हैं तो हमारा कोई पार्टी नहीं। किसान हर जाति में है, किसान किसानी करने वाले हर पार्टी में काम भी करते हैं। मैं भी एक किसान का बेटा हूँ, आज भी मेरा पेशा खेती है, व्यवसाय है, बट मेरा मुख्य ग्रास रूट से मैं निकला हुआ। हम लोग जैसे भी किसानी का काम आज भी करते हैं, पशुपालक आज भी करते हैं। इसलिए एक एक दर्द को जानने का काम करते हैं कि किसान कैसे इस ठंडे कड़ाके में पिता पुत्र के साथ जाकर रहकर रात भर पटवन करता है और खाद के लिए सुबह से लाइन लग रहा है।
बिल्कुल, जिस तरह से किसान आए दिन सड़कों पर हैं, उनके साथ पुलिसिया दमन हो रहा है। सरकार जिससे जब सवाल कर, किया जाता है तो सरकार कहती है कि हमें कुछ मालूम ही नहीं है। लेकिन धान खरीद की अगर बात किया जाए तो धान खरीद में भी ये सरकार दावे कर रही है कि किसान को, किसानों के बेहतर भविष्य के लिए जो है किया जा रहा है, लेकिन क्या है इधर?
नहीं, मैं पूरा आंकड़ा दे सकता हूँ आपके पास, मैं अभी भी आंकड़ा दिया हूँ और लोगों को दिया हूँ, पूरे आंकड़े के साथ बता रहा हूँ कि जो परिस्थिति है, जो स्थिति इन लोगों ने पैदा किया है, किसान मजदूर जागेगा और ज़रूर इनको सबक सिखाने का काम कर रहा है। बक्सर में आप देख लीजिए क्या गलती था उस किसान का, अस्सी पचासी दिन से धरना पर बैठा था, यही भी जुर्म था।
बिल्कुल,
हम अपना ज़मीन का हक मांग रहे हैं, यही हमारा जुर्म था। रात में इस बर्बरता से मारकर लोगों को लाठी डंडे से पीटकर पूरे गांव को खाली करा दिया गया, ये जुर्म। और मुख्यमंत्री जी से पूछा जाता है तो कहते हैं हमको कुछ नहीं मालूम, इनको कोई चीज़ नहीं मालूम। इसलिए हम लोगों ने कहा है कि दोनों दो, दोनों दोनों का हालात वही है।
तेजस्वी ने भी तो दावा किया था, तेजस्वी जी ने भी दावा किया था कि किसानों की बात कर, पढ़ाई, रोजगार, सिंचाई, दवा, कमाई, ये सब कई चीज़ें,
करप्शन से लिप्त निकला हुआ पॉलिटिकल लोग क्या किसी का उम्मीद पर खरे उतर सकते हैं। आज जो परिस्थिति है, जो परिवेश है, जिस तरीके से लोग परेशान हो रहा है, ये हम लोगों ने नाम दिया है, किसान मजदूर लोगों ने नाम दिया है, ये समाधान यात्रा नहीं है, Nitish Kumar का समापन यात्रा चल रहा है। Nitish Kumar का ये लास्ट समापन यात्रा है। ये पूरे सिस्टम से कॉलेप्स, भ्रष्ट शासक, भ्रष्ट व्यवस्था, कहीं भी सीओ में जाइए पाँच दस हज़ार रुपया दीजिए तब वो करता है। आज विक्रम में देखिए चार चार महीने से सीओ नहीं है वहाँ, सीओ वहाँ नहीं पोस्टिंग पे है। कोई प्रभार में बिहटा का सीओ जाता है, बांधे हुए दाखिल खारिज दस हज़ार नहीं दोगे तो काम नहीं होगा आपका। ये सिचुएशन ये कब तक bihar के जनता झेलेगा? इसलिए bihar का जनता मन बनाया है कि अगर हमारी आवाज़ को, हमारी समस्या को नहीं अगर समाधान किया जाएगा तो किसान मजदूर जाग गया है, इनको सबक सिखाने का जरूर काम करेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप सुने थे क्या कुछ कहना था विक्रम विधानसभा क्षेत्र से BJP नेता मंटू सिंह का। साफ तौर से इन्होंने कहा कि जिस तरह से मुख्यमंत्री जिस जिस दूरी पे रहते हैं, जस्ट सटे हुए विक्रम की अगर हम बात करें तो जहां किसान आए दिन त्राहिमाम हैं, क्योंकि न तो यहां खाद मिल पा रहा है और धान की खरीदारी की सरकार जो बात कर रही है उसमें भी बड़े पैमाने पर घोटाला हो रहा है, किसानों की हकमारी की जा रही है। BJP ऐसे में चुप नहीं बैठेगी, तमाम वो सरकार को मांगे पूरी करनी होगी, क्योंकि किसान की ही हकमारी सबसे पहले सरकार करने की कोशिश कर रही है। इसका बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद।